आद्रनिस्री डॉक्टर एमेश स्वामिनातन जी मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिमान डाधा मौनसी जी आरुपस्तित सभी महनुभाव जब मैं गुजरात में मुख्यमंत्री के नाते कारभाल संभाल रहा था तब डॉक्टर स्वामिनातन जी से मेरा परिच्चा आया और उस समय हमने एक स्वाइल हेल कार उस योजना को प्रारम किया था जब उस विचार को मैं कर रहा था तो मेरे यहां से भी काफी ब्यूर्यक्रेटिक रिजिस्टन्स रहता था कि क्या कर रहे हो क्या कर रहे हो लेकिन जब स्वामिनातन जी ने पब्लिक लेक बयान दिया स्वाइद चेन्ने से दिया था और यह कितना बड़ा महत्वपुण कदम हमने उठाया है और इससे आगे चल करके कितना लाभ होगा और एकदम मेरी सरकार में हमारे साथियों को जो चीज में समझा नहीं पा रहा था मुझे बड़ी महनत करनी पड़ रही थी कि नहींने भेज को करना है कैचे करना है लेकिन जैसे ही डाक्टर स्वामिनातन का स्टेट्मेंट आया ख़बार में सारे ब्यूरोग्रसी का भूड बदल गया सबको लगा करना है तो बड़ा बहतो पुड कावेप कर ला है यह मैं इसलिए कह रहा हूं कि उनकी जो तपस्या है साधना है इसका कितना मुल्य है वो बहां मैंने खुद ने अनुखव किया अब तो वो योजना पुरे देश में लागू करने का हमारा अपने हास है और अब बैसे वो कहे जाते हैं कृशी वज्ञानिक कभी कभी मुझे लगता है वो किसान वज्ञानिक है उनके भीतर एक किसान जिन्दा है सिरफ लबोरेटरी वाला कृशी प्रोडक्शन क्वालिटी इससे जादा उनके जो पेपर्स वगेर देखें तो भारतियक संदर्म में है भारत की कृशी के संदर्म में है भारत के किसान केंद्री है यह जब चीज़ें आती है तो वह बहुत रिलेवेंट हो जाती है वरना कभी कभार जमीन से काफी उपर बहुत सी चीज़ें आती है लेकिन फिर वो बीच का गैब पूरा नहीं होता है डाक्टर स्वामेनाथन जी की विश्यस्ता रही है कि उन्होंने जो चीज़ें जब भी प्रस्तुत की वो जमीन से जुड़ी हुई थी और उसका परणाम यह हुआ कि वो बहुत रिलेवेंट लगी और जादा तर उसका उप्योग भी हुआ। आज के युवां को डाक्टर स्वामेनाथन कैसे प्रेरणा दे सकते हैं। हमारे देश का एक प्रॉब्लेम है कि राजनेताओं को सब जानते हैं। वैज्ञानी को बहुत कम लोग जानते हैं। हर गली महले में राजनेताओं के नाम जाने जाते हैं। लेकिन इतना बड़ा कॉंटुबिशन करने वाले लोगों की पहचान हमारे यह होती नहीं है। शाय विवस्ता का दोश होगा या स्वभाव का दोश होगा जोगी होगा लेकिन लंबे अर्शे से कमी महसूस हो रही है। और उसके कारण सायद आज की युवा पुधी को भी एक खिलाडी से इंस्पिरेशन मिल सकता होगा। एक सीने कलाकार से मिल सकता होगा। किसी राजनेता से मिल सकता होगा। किसी बड़े उद्यों के घराने से मिल सकता होगा। लेकिन मास लेवल पर युगा को वैज्ञानिकों की तरफ ध्यान नहीं जाता होगा अब कल्पना कीजिए कि एक वैज्ञानिक अपनी युगा आवस्ता में है दुनिया की ये कल्पना कि भारत तो भूका मरेगा भारत तो खतम होगा निराशा का माहोल हो भारत को बिलकुल है मान लिया गया कि तो गया ऐसे समय एक वाव वैज्ञानिक संकल्प करके कहें नहीं सिति बदली जा सकते है और हम बदल के रहेंगे पूरे ग्रिन रिवलुशन के मूल में एक युवा वैज्ञानिक का वो संकल्प है जो डॉक्टर स्वामिनाथन के रूप में हमारे सामने गड़ा दो यह चीजें आज की युवा पीडियो को पता नहीं है आज की युवा के सामने भी अगर इभी शाय स्टार्ट अप की दुनिया है उनके सामने आएक भई माल नूट्रेशन एक चुनावती है तिलहन दलहन पल्सीज हमारे हमारे पल्सीज में प्रोड़क्टिविटी भी काम है उसमें प्रोटीन कंटेंज वेल्यू भी बढ़ाने की आवश्रक्ता है अब यह चुनावतीयां आज की युवा पीडियी अगर मन में दम मान के सब्सक्राइब हम यह माल नूट्रेशन के अवस्ता हम बदल के रहेंगे हम देश के अगरिकल्चर रिवल्यूशन में इस प्रकार्थी चीज़े लाएंगे और मात्मा गामदी भी कहां करते थे भूखे का भगवान तो रोटी होता है और यही बात हम वैज्ञानिक तोर तरीके से कैसे आगे बढ़ाएं है कि मुझे कुछ चीजें व्यक्ति के जीवन में बड़ी अफील हो जाती है जैसे मैं मानता हूं शाय निर्दुस्तान के सभी प्रधान मंत्रियों के साथ आपने काम किया है पहले से लेकर के मेरे तक आपने दुनिया में देखा है किसी एक प्रधान मंत्रि के पाथ पुरानी भी फुटु खड़ी हो तो आदमी दो फिट उपर चलता है ये इतनी साध्गी इतनी सरलता कभी ये चीजें स्वामिनासन जी में रिफ्लाक नहीं देकी बने अर ये चीजे मैं किताब के अधर्ब नहीं कह रहा हूं अपने अनुभव से कह रहा हूं मैं गुजरात था तो ऐसे ही सिंपल वे में आते थे मिलते थे और जब मिलते थे पता भी नहीं चलता था कि ये इतने बड़े आदमी है पता ही नहीं चलता था यह अपने आप में सार्वजेनीक रूप में सफलता को पचाना कैसे यह बहुत शिखने जैसी चीज़ है व्यक्ति के रूप में चहरे पर प्रसंदत आ शाहिद ही किसी ने उनको चहरे पर अप्रसंदत देखा हो वरना ज्याधातर वज्ञानिक मुझे मापकर नहीं है बैठे हो तो इतीसवी सदी में भी ऐसे जीते हैं जैसे अठारवी सथादी में हो सारी दुनिया का बोज उनके पर होता है खोयों से रहते हैं परिवार के लोग भी परशान रहते हैं बोलते को और ही है इनके जीवेर में बड़ा उल्टा है सदा प्रसंद चीत यह अपने अपने बड़ी और यह तब होता है कि जब जीवन की कुछ चीजों को इंटर्नलाइज किया हो दिमागी ज्यान से संभव नहीं है रगों में वो बाते जब दौड़ती हैं तब यह संभव होता है और मैं मानता हूँ कोईन कोई इश्वरिय कृपा रही होगी कोईन कोईन की मात्पिता के संस्कारों के कारण रहा हो यह उन्होंने अपने जीवन में पचाया है मरदेश में कृषिक शेत्र को लेकर के आज भी चुन होती हैं बैसी की बैसी है ग्रीन डिवालुशन से सेकंड ग्रीन डिवालुशन की जरचा होती है लेकिन Evergreen Revolution भारत जैसे देश के सामने लक्ष है और Evergreen Revolution यह अगामारा लक्ष है तो हमने भारत का पोटेंशल कहां है कि उसको पहले एक बार मैपिंग करने की आवश्यक्ता है कि कुछ मात्रा में होता है कि अब हिंदुस्तान का पूर्वी हिस्सा कि आर्थिक रूप से हमें बहुत इंबैलेंस देखता है पश्चीमी भारत की आर्थिक स्थिति ये पूर्वी भारत की इंबैलेंस सवस्था में लंबी दोड नहीं दोड सकता है कहीं ने कहीं तो वो लर्खडा जाएगा जबकि दोनों पेरे में समान ताकत हो दोनों हाथों में समान ताकत हो ये आवश्यक है अब पूर्वी हिंदुस्तान में जैसे पश्चीमी भारत ने गेहुं के द्वारा धान के द्वारा First Agro Revolution को लीड किया, Evergreen Revolution को लीड करने की ताकत पुर्वे हिंदुस्तान के राइस में है, चावल में है, और मैं मानता हूं पानी है, जमीन है, महनती, लोग है, वैज्ज्यानिक इंटर्वेंशन के यह वश्क्ता है, कि अगर हम करने में और सरकार इन दिनों उस दिशा में काम कर रही हैं डग साब से भी काफी हम सुझाओं लेते हैं अभी पिछले दिनों भी मैं मिला तो इसी वीश्वापर मैंने उनसे चर्चाए कि मुझे जरा इसमें आप गाइड कीजिए आज वो आये और हमारे टीम को का किसे काम करें अब यह वास है कि जनसंग बढ़ रही हैं कि जमीन बढ़ने वाली नहीं है कि कम होने वाली है तब स्वाइल मैनेजमेंट यह बहुत एहम आवश्चक्ता बन जाती है है होलिस्टिक एप्रोच कैसे हो इसके लिए हमारी प्रोड़क्टिविटी कैसे बढ़े ह हमास मार्जिनल फार्मर्स 85% है देश में ऐसी स्थिति में हमारे किसान कम जमिन में भी जाना उतपादन और उतपादी चीजे भी सिरफ खुद के पेट भरने के लिए नहीं उसकी अपनी इसकी मार्केट वैल्यू ऐसी हो क्या कि क्वालिटी ऐसी हो ताकि वो अपनी रोजी रोटी कमा सके हैं हम इस दिशा में कितरा बल दे सकते हैं उसी प्रकार जे पानी का संकट सारी दुनिया में इसकी चरशा है हम री सैक्लिंग करें हम वाटर कंजर्वेशन करें सारा करने के बावजूद भी पानी एक चुनवती है इस मान के चलना चाहिए और पानी एक ऐसा विशे नहीं है कि जब आएगा तब देखा जाएगा जी नहीं अगर 20 साल 50 साल पहले सोच करके एक एक चीज को अभी से करना शुरू करेंगे तब जा करके अब इस विशे पर समाज में वो सेंसिटिवीटी तुरंत नहीं आती है जैसे एर पॉल्यूशन इवन कितने ही को संकट के रुप में अनुभूती कराना बड़ा खशीन है और इसलिए कि वाटर कंजर्वेशन के साथ साथ हम पानी का उपयोग किस प्रकार से बैज्ञानिक तरीके से करें पर ड्रॉप मौर क्रॉप इस फिलोसफिक को लेकर के काम करने का प्रयास बरतमान में चल रहा है नदियों को जोडने का एक अभियान अगर कॉस्ट इफेक्टिव फार्मिंग की और जाना है तो हमें पानी पहुंचाना पड़ेगा उसी प्रकार से स्वाइल बैनेजमेंट का ही मैं एक हिस्सा मानता हूं कि हम अनाप सनाप जो कैमिकल का उप्योग कर रहे है फटिलाइजर का उप्योग कर रहे है जो हमारी जमीन को तबाह कर रहे है नदी तढ़ पर जो खेत हैं कि वहां पर लोगों को लगता है कि पॉल्यूशन इंडिस्ट्री से होता है कभी कभी चिंता का विश्य है कि उसके दो चार किलोमेटर के रेंज में जो खेत है जहां केमिकल उप्योख होता है और वो पानी बारिश के बाद जब जमीन को धोकर के नदी में जाता है तो कैसे भ पचाना नदियों के पानी को मैकसिमम उप्योग करना तो एक प्रधान मंत्री क्रिसी स्विंचाई योजना एक बहुत बड़ा मिशन मोड में काम शुरू किया है उसी प्रकार से एक आवशक है हमारी आहां कभी कभार कुछन कुछ कानन से जो बोल चाल में जो विशे होते ह उसको हम निगलेक करते हैं यह बहुत आवशक है कि समाज जीवन में दसकों से सदियों से जो बोल चाल के विशे होते हैं उसके अंदर एक बहुत बड़ी ताकत होती है और लिबरेटरी में ले जाकर कि उस बोल चाल की चीजों को सिद्ध करने का कोशिस करना चाहिए मेरा इसलिए अनुभव है गुजरात में एक शेत्र हैं जिसको भाल कहते हैं समुद्री तटके पास में हैं खंबात की खाड़ी के इलाके में अब हम बच्पन से सुनते आएं होते भालीय गाहूं गेहूं गेहूं वालीय गेहू कहते थी उसको ए अपरक्रनाश की जो लोग रहती थे वो भालिया गाउं गेहूं खरीदना और प्रिजवर करना ये उनका स्वभाव था और बड़े महंगे दाम से ले लेते थे तो हमारे मन में रहता था ये भालिया गाउं भालिया गाउं इतरा क्या कारा कुछ तो होगा मैं मुख्यमंत्री बना तो मैंने थोड़ा उसमें रूची लेना शुरू किया और यह पाया गया कि नॉर्मली गेहूं कार्बन डीच होता है सर्प्राइजिंगली यह गेहूं प्रोटीन डीच है और बहुत ही कम इलाके में है तो मैं कभी स्विजलन गया था तो मैं वहाँ यह नेशले वगरे के लोगों को मिला था मैंने का भी नुट्रिशन के समझ्चा का समाधान करने के लिए इसको कैसे उप्योग हो सकता है फिर मेरे हां मैंने एक युनिवर्सिटिव के इसका काम दिया कि उसके जीन की विशे में रिशेच करें काफी काम हुआ है जैसे बास्मती शब्द हम जानते थे लेकिन हम देखा बास्मती की ताकत क्या है मैं मुझे आधा है अमरेली डिस्टिक ग्योर्जात में एक इलाका ऐसा है समभवी समधर तरसे हर कोई अमीर व्यक्ति एक बाजरा चाहे का तो वहीं से खरीदना चाहता है तो मैंने पूछा भई और मुझे भी जब मैं मुख्यमंत्री बना तो वहां के एक एमेले थे वो मेरे लिए बाजरिया एक थेले में फरके गिप्ट की रुप में लाए थी तब तक मुझे भी मालूम नहीं था कि उस इलाके बाजरी की ताकत है तो बाद में मैंने कुछ व वैल्यू क्या है उसको हम और अगर वो सच मुझ में कोई एक्स्ट्रा ताकत वाली चीजे हैं या उसकी प्रोड़क्टिविटी की ताकत हो या कोई इनको ऐसा शरीर के लिए उप्यूगी हो मानवजाद के लिए उप्यूगी है तो उसका रिसर्च यह पनंपरागत चीजे और वैज्ञान दोनों को मेल हम जितना जल्दी करेंगे और इसलिए मने अभी हमारे मन्त विभाग के लोगा सिर्बार कहा था मैंने कहा भी हर जिले के अपनी एक कृशी लगती पहचान क्यों नहों हो उस डिस्टिक में एंटर करें तो बाड़ हो बड़ा कि यह जिला करता है हमारे वारी एलाकों की पहचान क्रिसी 7 आइडन्टिफाय Кई से करें हम लोगों के आतथ नहीं है इस से एक अब जैसे मुझे आथ है जब हमारे याद दुमल जी की सरकार थी, हमाचल में, मैं उस समय हमाचल में रहता था, उस समय मैं आप ये सोलन में मश्रूम के लिए इतना काम होता है, हम इसको कैप्चर को नहीं कर पाते हैं, इसको ब्रांडिंग क्यों नहीं करते हैं, और आज आएंगे, तो वहां बॉर्ड लगे हुई है, कि मस्रूम सिटी में आपका स्वागत है, अब दिरी दिर शायद और उनना शुरू किया है, पर एपल का भी बॉर्ड लगाया है, कि कीवी का लगाया है, हमारे देश में सामाने जन को इन चीजों से कैसे जोड़ा जा सकता है, इससे एक पहचान मनती हो, वो किसान भी इडेंटिफाय होता है, और जो मार्केट से जुड़े लोग है, उनको भी ध्यान रखता है, यह 16 जिले है, जिसकी चावल के लिए पहचान है, तो ब्याप्यार करना है, खरीद करना है तो उस पर जाओ, यह 20 जिले हैं, तिलहन के ल जरूरी है, उसके कानण, प्रोड़क्त, प्रोड़क्त के साथ उसका प्रोसेसिंग और प्रोसेसिंग चे वैल्यू एडिशन, इसकी संभावना बढ़ जाती है, अगर यह हम चेन विवस्ता खड़ी करते हैं, उसी प्रकार से, फल होगे तो इसके स्टोरेज अलग प्रकार आएगा, हमारे इतने बड़े विशाल देश को अगर इन चीजों के अंदर हम जितना जल्दी से ले जाएंगे, हम क्योंकि हमारा सपना है, 2022, जब देश की आजहादी के 75 साल हो, हमारे देश के किसान की इंकम डबल होनी चाहिए, किसान की इंकम डबल हो सकती है, कुछ दिन पाले जब स्वाविनासने जी से मैं मिला था, तो मैंने उनसे कहां, तो मैंने का कुछ एग्रो एकोनोमिस जो हैं से आप बुलाइए, चर्चा कीजिए, उन्हों मिजे एक पेपर भी लिख करके भेजा हो, कि ये ये चीजे हैं जिस पर आप धान दीजिए, तो मैं काम कर र इन तीन चीजों के और अब जैसे नीम कोटिंग यूरिया हो, अब कोई आस्मान से टपका हुआ कोई विज्ञान नहीं था, लेकिन हम इन चीजों को लागू करना महत्व नहीं देते थे, आज नीम कोटिंग यूरिया का प्रणाम ये आया है, कि यूरिया की चोरी तो खतम हुई हुई बेइमानी जो खतम हुई लेकिन साथ साथ यूरिया की खपत भी कम हो रही है और तुरन नजर में आया है गेहूं और चावल के उत्पादन बढ़ा है कम यूरिया का उपयोग करते हुए भी उत्पादन बढ़ा है तो यह अपने आप में ऐसी चीजे हम जितनी स् करेंगे उतना उसका लाप होगा भारत सरकार का इस दिशा में प्रयास हैं स्वामिनाथन जी की सक्रियता उनका यह प्रयास और भारत को एवर ग्रीन डिवालुशन की और एक सस्टेनेबल एग्रिकल्चर सिस्टिम की और ले जाने की दिशा में हम लोग इंज बैग्यानिक प्रयोगों को क्योंकि सबसे बड़ी एक जो हमारी समस्या है लैब टू लैंड उसमें बहुत बड़ी खाई है लैब टू लैंड यह हमारा टार्गेट होना चाहिए तब तक ही पहुँचती जब तक कि वो किसान के दिमाग में पहले नहीं पहुचती यह एक ऐसा उद्योपती के दिमाग में कुछ हो जाना उसको जेब में पैसा आना चाहिए वो करेगा किसान का ऐसा नहीं है किसान जल्दी रिस्ट नहीं लेता है इन दिनों प्रधान मंति इसके पुर्व क्रिशी में फसल बिमायोजरा में जितने लोग आते थे इस नई प्रधानमत्री फसल बिमायोजरा के कारण साथ गुना लोग उसके कवर में आये है अभी तो शुरुवात है परचार भी उतना नहीं हुआ है किसान में भी इपसेंट बड़स रहते हैं लेकिन एकदम से साथ गुना एकी साल में जंप लगाना ये हमारे फार्मर्स को सिकुरिटी का एहसास दिलाता है और एक बार सिकुरिटी का एहसास हो गया तो उसकी रिस्क टेकिंग कैपिसिटी बढ़ जाती है और जब रिस्क टेकिंग कैपिसिटी बढ़ जाती है तो वो विज् है लेप तू लेंड प्रोसेस को आगे बढ़ाने की उस दिशा में काम चल रहा है मैं फिर एक बार प्रस्वामिनाथन जी को रदय से बहुत-बहुत बधाई देता हूं देश की बहुत सेवा की है देश के किसामों की बहुत सेवा की है देश के गरीब के पेट को फरने के लि ग्रत्राओ यहँ झाल रहा है झाल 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 ऑटल, क्र रहा है।